क्या आप क्लास में मस्ती करते हैं? ओह, देखो Margie, I found a real book. कौन कह रहा है ये? टॉमी। और ये है उसके फ्रेंड मार्जी। टॉमी थर्टीन इयर्स का है और वहीं पे मार्जी इलेवन इयर्स का। हे welcome class 9. आज हम पढ़ने वाले हैं The Fun They Had, जिसे लिखा है आइजैक एसिमोव, और ये कहानी चल रही है फ्यूचर में। डेट कौन सा है? सेवनटीन्थ मई 2157। ओ भाई साहब, हम लोग तो वाकई में फ्यूचर में आ गए। सर सर मैं भी ऑनलाइन क्लास में एग्जाम देता हूँ सर, मुझे सब सब्जेक्ट में हंड्रेड में हंड्रेड आता है। ठीक है, अच्छी बात है। इस कहानी में टॉमी को एक बुक मिलता है और वो इसके बारे में मार्जी से कहता है, हे मार्जी देखो मुझे क्या मिला, रियल बुक। बुक आ, इसे तो मार्जी ने अपने ग्रेट नहीं अपने ग्रैंडफादर से सुना था। कब? जब उसके ग्रैंडफादर खुद बच्चे हुआ करते थे। वाव, रियल बुक, मज़ा आ गया सुन के। बुक काफ़ी पुराना था क्योंकि बुक के पन्ने येलो और क्रिंकली हो चुके थे। मार्जी ने टॉमी से पूछा, बताओ बताओ इस रियल बुक में किस चीज़ के बारे में लिखा हुआ है? हाँ, टॉमी कहता है इस रियल बुक में स्कूल के बारे में लिखा हुआ है। स्कूल? कोई भला स्कूल के बारे में क्या लिख सकता है?
क्योंकि मार्जी को स्कूल जाना बिल्कुल पसंद नहीं, क्योंकि मार्जी के रिजल्ट्स लगातार खराब हो रहे हैं और ख़ासकर जियोग्राफी सेक्शन में। मम्मी को किसी चीज़ की चिंता हो ना हो, अपने बच्चे की पढ़ाई की चिंता हर मम्मी को होती है। वैसे ही मार्जिस मदर जो कि मिसेस जोन है, उसे भी पढ़ाई की चिंता सताने लगी अपनी बेटी के लिए। सो उसने काउंटी इंस्पेक्टर को बुलाया। अब ये काउंटी इंस्पेक्टर कौन है? काउंटी इंस्पेक्टर एक राउंड लिटिल मैन है। राउंड लिटिल मैन, हाँ, विथ रेड फेस। और वो बहुत सारा टूल्स ले आया और साथ में डायल्स एंड वायर्स। किसे ठीक करने के लिए? अरे टीचर को। टीचर? अरे तुम्हें पता नहीं, जो मार्जी का जो टीचर हो वो एक मैकेनिकल रोबोट है। रोबोट? अरे हाँ, यही तो है मार्जी का मैकेनिकल टीचर। काउंटी इंस्पेक्टर ने इसके गियर बॉक्स को ठीक कर दिया। इसी के वजह से मार्जी का ज्योग्राफी सेक्शन खराब हो रहा था। और कुछ एडजस्टमेंट के बाद मार्जी का मैकेनिकल टीचर ठीक हो गया। चलो, इससे मार्जी खुश नहीं हुई। मार्जी तो बेचारी मैकेनिकल टीचर के ठीक होते ही डिसअपॉइंटेड हो गई। क्यों? पिछली बार जब टॉमी का मैकेनिकल टीचर खराब हुआ था तो काउंटी इंस्पेक्टर उसे एक महीने के लिए ले गया था। और मार्जी भी कहीं कुछ सोच रही थी कि उसका भी मैकेनिकल टीचर एक महीने के लिए चला जाता तो वाह, उसे भी छुट्टी मिल जाती ना पढ़ाई से। अच्छा, मार्जी को पढ़ाई करना बिल्कुल पसंद नहीं, क्योंकि खासकर होमवर्क, उसे सारे होमवर्क पंच कोड में लिखने पड़ते थे। खैर, जाने दीजिए। मार्जी कह रही है, बताओ ना टॉमी, और क्या लिखा इस बुक में? अरे, टॉमी कहता है कि वहाँ पे एक स्कूल बिल्डिंग हुआ करता था। स्कूल बिल्डिंग, वाह! और वहाँ टीचर आता था पढ़ाने के लिए, और टीचर जो है वो एक इंसान था। इंसान? How could a man be a teacher? वो सोच में पड़ जाती है, एक आदमी दूसरे आदमी को कैसे पढ़ा सकता है? अरे वो टीचर किसी घर में नहीं रहता, वो तो बिल्डिंग में जाता है स्कूल में और सभी बच्चों को पढ़ाता है और सभी को होमवर्क देता है। वाह, मार्जी सोच में पड़ गई, होमवर्क कितना अच्छा ना, कोई एक बच्चा होमवर्क करे तो सब बच्चों का होमवर्क ऑटोमेटिक हो जाता है। वाह, वो तो बढ़िया है। बस यही सब जब बातें कर रहे थे तो मार्जी को उसकी मम्मी का बुलावा आ जाता है, हे मार्जी चलो स्कूल का टाइम हो गया। और मार्जी अपने नेक्स्ट रूम में चले जाती है, जहाँ पे उसके मैकेनिकल टीचर यानी कि रोबोट उसका क्लास लेता रहता है। ओ, फिर वही पुराना। खैर, और वो बुक्स के बारे में सोचते रहती है और ओल्ड स्कूल के बारे में। चलिए ठीक है, कहानी आपको समझ में आए तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, फिर मिलते हैं।